नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Bihar में जारी बारिश को लेकर अलर्ट के बारे में। Bihar में पिछले कुछ दिनों से मौसम में लगातार बदलाव हो रहा है। आसमान में बादलों की आवाजाही और प्रदेश के मध्य भाग के कुछ हिस्सों में रुक रुक कर हो रही बारिश से तापमान में बदलाव देखा जा रहा है। Bihar के मध्य भाग में गुरुवार को गर्मी देखी गई, वहीं शुक्रवार को भी प्रदेश में तापमान में वृद्धि जारी है। मौसम विभाग ने बताया कि राजधानी Patna में अधिकतम तापमान छत्तीस दशमलव चार डिग्री Celsius रिकॉर्ड किया गया, तो वहीं हवा में छियासठ फीसदी नमी रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि उत्तर पूर्व के भागों में 10 मई तक आंधी और बारिश होने के आसार हैं। Patna मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक संजय कुमार ने कहा कि प्रदेश में मौसम काफ़ी तेजी से बदल रहा है। वर्तमान में मध्य प्रदेश से लेकर असम तक एक टर्फ लाइन बनी हुई है। टर्फ लाइन को बंगाल की खाड़ी से काफ़ी मात्रा में नमी प्राप्त हो रही है। इससे वातावरण में नमी बनी हुई है। खासकर उत्तर एवं पूर्वी Bihar में टर्फ लाइन के कारण मौसम सामान्य है, लेकिन मध्य Bihar में तापमान में वृद्धि देखी जा रही है। इधर बताया जा रहा है कि शुक्रवार को राजधानी Patna में तापमान में वृद्धि होने का अनुमान है। गुरुवार की सुबह से ही प्रदेश में मौसम में बदलाव होने लगा था, जिससे दक्षिणी Bihar में आंधी के साथ कुछ इलाकों में बारिश भी हुई है। वहीं गुरुवार के शाम को पूर्वी चंपारण में आंधी के साथ बारिश भी रिकॉर्ड दर्ज की गई है। मौसम वैज्ञानिकों ने कहा है कि भागलपुर, कटिहार, बांका, मुंगेर, खगड़िया, जमुई, किशनगंज, सुपौल, मधेपुरा, सहरसा, अररिया एवं पूर्णिया में अगले दो दिनों तक बारिश होने के आसार हैं। वहीं दरभंगा और मधुबनी में भी बारिश होने के आसार हैं। इसके साथ ही साथ 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने का भी अनुमान मौसम विभाग की तरफ से जारी किया गया है। Patna मौसम विज्ञान केंद्र ने यह भी कहा है कि प्रदेश में आज से गर्मी बढ़ सकती है। वहीं उत्तर एवं पूर्वी Bihar में बारिश होने के आसार हैं। प्रदेश में कुछ दिन पहले अचानक शुरू हुई बारिश से लोगों को उमस भरी गर्मी से तो राहत मिली है। इस दौरान ओलावृष्टि भी हुई और लोगों को जो है काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा है। ऐसे में जो फसलें खुले में थी उसे भी नुकसान हुआ है, खासकर आम की फसल को भी इससे प्रभावित हुआ है। हालांकि लोगों को उमस से राहत जरूर मिली है। बारिश के साथ ही ओलावृष्टि पर आरा कृषि विज्ञान केंद्र के प्रभारी वैज्ञानिक डॉक्टर पी के द्विवेदी ने बताया कि इस समय वायुमंडल में अचानक बदलाव होने के कारण बारिश के साथ साथ ओले गिरते हैं। आने वाले दिनों में भी बारिश के साथ ओलावृष्टि की संभावना है, साथ ही बिजली गिरने की भी संभावना है। इससे पहले Patna मौसम विज्ञान केंद्र ने 8 मई तक के लिए प्रदेश के सभी जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया था। ऐसे में मौसम विभाग ने कहा था कि लोगों को मौसम के प्रति सतर्क रहने की जरूरत है। उत्तर Bihar के अधिकांश जिलों में तेज बारिश की भी आशंका जताई गई थी, खास करके पश्चिम चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, किशनगंज, सुपौल, मधेपुरा, सहरसा, अररिया एवं पूर्णिया में तेज बारिश होने की भी आशंका जताई गई है। वहीं बक्सर, रोहतास, भोजपुर, भभुआ, औरंगाबाद, जहानाबाद, अरवल, Patna, गया, नालंदा, शेखपुरा, बेगूसराय, लखीसराय, नवादा, कैमूर, भागलपुर, बांका, मुंगेर, खगड़िया एवं जमुई में हल्की बारिश के आसार जताए गए थे। हालांकि अब तक जो मौसम की स्थिति है उसके अनुसार लगातार मौसम में बदलाव हो रहा है और लगातार मौसम विभाग की तरफ से अपडेट जारी किए जा रहे हैं। मौसम विभाग ने तो पिछले दिनों यह भी कहा है कि खुले में जो फसल है उसको बारिश और ओलावृष्टि से नुकसान होने के आसार हैं। Bihar में बारिश को लेकर और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।